स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। ITI पास आउट कैंडिडेट्स के लिए NCR Prayagraj की तरफ से अप्रेंटिसशिप की वैकेंसी जारी की गई थी, जिसके की फॉर्म आपके नवंबर दिसंबर 2023 के महीने में भरे गए थे। एंड इसके बाद इसका first and second document verification भी हो चुका था। एंड फाइनली ज्वाइनिंग का वेट कर रहे कैंडिडेट्स को पहले बोला गया था कि आप लोग वेट करिए, जल्द ही ज्वाइनिंग लेटर जारी किया जाएगा। तो यहाँ पे ज्वाइनिंग की पूरी अपडेट आ चुकी है, इंस्ट्रक्शन जारी किए जा चुके हैं, साथ ही साथ डेट वाइज लिस्ट आ गई है और ज्वाइनिंग का जो कॉल लेटर है वो भी यहाँ पे जारी किया जा चुका है। तो आप लोगों ने भी अगर यहाँ पे डीवी करवा लिया था तो अपना नाम इसमें आपको ज़रूर चेक करना चाहिए। ये सभी तरह की इन्फॉर्मेशन और पीडीएफ हम आपको टेलीग्राम पे शेयर कर देंगे। अगर आप लोग टेलीग्राम पे नहीं जुड़े हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, या आप Tech Study ITI सर्च करके टेलीग्राम पे जरूर जुड़ जाइएगा, ठीक है। एंड वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे सभी तरह की इन्फॉर्मेशन, अपडेट और पढ़ाई की वीडियोज आपको हमेशा मिलती रहें। आपसे बात करने वाले हैं चक्षु पब्लिकेशन की एक बेहतरीन बुक के बारे में, जिसमें अगर आप आरपीएफ एंड आरपीएसएफ कांस्टेबल की आप तैयारी कर रहे हैं तो आपको ये एक स्टडी गाइड चक्षु पब्लिकेशन की, जिसमें कि आपको समसामयिकी, सामान्य ज्ञान, सामान्य बुद्धि एवं तर्कशक्ति, साथ में अंक गणित की पूरे आपको प्रैक्टिस सेट मिल जाएंगे। 2000 से ज़्यादा यहाँ पे आपको ऑप्शनल क्वेश्चन और 5 जो सॉल्व पेपर्स हैं वो भी आपको इसमें पूरे मिलने वाले हैं। तो आप मेल फीमेल कोई भी हो, आप अगर कांस्टेबल भर्ती की अच्छी तैयारी करना चाहते हैं तो आपकी ये स्टडी गाइड आपकी बहुत हेल्प कर सकती है। तो इसे आप लोग बाई कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दे दी है, वहाँ से आप इसको परचेज कर सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन बुक है एंड सभी जितने आपके टॉपिक्स हैं जो आपके पूछे जाते हैं एग्जाम में, वो सब कुछ इसमें step by step and topic wise cover किए गए हैं और बहुत ही बेहतरीन प्रिंट में आपको अवेलेबल हो जाएगी। तो ज़रूर आप लोग कंसीडर कीजिएगा। इसके अलावा इसके अलावा आपको चक्षु पब्लिकेशन का ही रेलवे का कांस्टेबल का आपको प्रैक्टिस सेट मिल जाएगा। एंड इसके साथ साथ आपको सबसे बेहतरीन बुक्स मिलेंगी आपको चैप्टर वाइज रीजनिंग, मैथ और रेलवे सामान्य अध्ययन की, जो कि आपका आरपीएफ कांस्टेबल के अलावा रेलवे ग्रुप डी टेक्नीशियन और एएलपी की भर्ती में भी बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होने वाला है। तो इन अगर बुक्स को आप परचेज करके पढ़ाई कर सकते हैं तो आप रेलवे के सभी एग्जामिनेशन की आपकी बेहतरीन तैयारी यहाँ पे होगी, तो ज़रूर बाय कीजिएगा। यहाँ पे देख सकते हैं ये ज्वाइनिंग इंस्ट्रक्शन है, ठीक है, जिसमें प्रशिक्षण पत्र कह रहे हैं यहाँ पे बुलावा पत्र जो है पंजीकृत डाक द्वारा भेजा जा चुका है। साथ में यहाँ पे आप देखिए तिथिवार सूची पत्र के साथ अपलोड भी किया गया है। सभी अभ्यर्थियों के कॉल लेटर की पीडीएफ भी अपलोड की जा रही है, उसे भी आप डाउनलोड करके प्रिंट ले सकते हैं। सूचना पत्र में अंकित निर्देश के अनुसार सभी प्रपत्र तैयार करके साथ ले आएँ। शैक्षणिक एवं तकनीकी प्रमाण पत्र, मेडिकल प्रमाण पत्र के अभाव में प्रशिक्षण नहीं भेजा जाएगा आगे, ठीक है। इसमें देखिए 16/4/2024 की डेट का लेटर है, जिसमें अनुदेश में अगर आप देखें तो सभी आपको हाई स्कूल ITI की मार्कशीट एंड सर्टिफिकेट ले जाना है, ठीक है, कैटेगरी सर्टिफिकेट ले जाना है, दो करेक्टर सर्टिफिकेट अलग अलग दो राजपत्रित अधिकारी ने जारी किए हों। अब राजपत्रित अधिकारी आपके आसपास कोई जो सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र, उनके डॉक्टर हो गए, आपके ITI के प्रिंसिपल हो गए, आपके इंटर कॉलेज के प्रिंसिपल हो गए, उनसे आप बनवा सकते हैं। ईडब्ल्यूएस या पीएच है तो उसका सर्टिफिकेट आपको ले जाना है। आवेदन पत्र पर आपने जो फोटो लगाई उसकी 10 प्रति आपको ले जानी है।
आरआरसी एलडी की वेबसाइट में जो मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट है उसे आपको पूरा करा के वहाँ पे प्रस्तुत करना है। इसके साथ साथ कुछ एक शपथ पत्र और हल्फनामा है उसे भी आपको बनवाना और बायोडाटा भर के आपको साथ ले जाना है, ठीक है। अगर ये सब नहीं ले जाते तो फिर आपको वहाँ ज्वाइनिंग कराने से रोका जा सकता है। इसके अलावा जो भी आना जाना होगा वो सब कुछ आपको हैंडल करना होगा। आपको पैन कार्ड तथा बैंक डिटेल भी अपने ले जानी, इसमें आपका आईएफएससी या एमआईसीआर कोड होना चाहिए। इसके साथ साथ यहाँ पे कुछ और निर्देश दिए गए हैं, ठीक है। अगर कुछ भी उसमें गलत है, आपका जो डॉक्यूमेंट है, नाम, पापा का नाम, डेट ऑफ बर्थ, तो आपकी उम्मीदवारी निरस्त की जा सकती है। अगर ऐसा कुछ है तो आप एक एफिडेविट लेके जाइएगा, वैसे कोशिश होगी उससे आपका जो है हो जाएगा वहाँ पे। इसके अलावा यहाँ पे कुछ और चीज़ें दी गई हैं, जैसे अगर कुछ इन्फॉर्मेशन गलत पाई गई तो आपको वहाँ से निकाला भी जा सकता है। एक वर्ष की आपकी ट्रेनिंग होगी एंड एक वर्ष के बाद आपको एनएसी सर्टिफिकेट मिलेगा एंड उसके साथ साथ फिर आप जो है यहाँ पे बाहर कर दिए जाएंगे। ये है शपथ पत्र का प्रोफार्मा जिसे आपको भर के ले जाना है। मैं शपथ करता अपना नाम, यहाँ पापा का नाम, मकान संख्या, ठीक है, मेरा नाम, मेरे पापा का नाम, ये ऐसा ऐसा टाइप का आपको इस शपथ पत्र को जो है ले जाना है। आप शपथ पत्र जाएंगे यहाँ तो वहाँ जो नोटरी होता है, नोटरी वाले कार्यालय कहीं उस पर बन जाएगा, या आप ऐसे भी इसको बनवा के ले जा सकते हैं, क्योंकि इसमें कहीं ऐसा लिखा नहीं है कि आपको इसे स्टाम्प पेपर पे लाना है। फिर भी आप चाहें दस रुपये के स्टाम्प पेपर पे भी ले जा सकते हैं। यहाँ पे एक हेड ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल इंस्टीट्यूशन का ये कैरेक्टर सर्टिफिकेट और प्रोफार्मा, इसको दो कॉपी निकाल लीजिएगा एंड दोनों अलग अलग गेस्टेड ऑफिसर से बनवा लीजिएगा, ठीक है। ये है एजुकेशनल इंस्टीट्यूट लास्ट अटेंडेंट आपका, या तो आईटीआई के प्रिंसिपल से या किसी और गेस्टेड ऑफिसर से, एंड ये भी सेम वही यहाँ पे लिखा गया, बस दोनों अलग होने चाहिए। ये बायोडेटा है, इसे भी आपको भर के ले जाना है, और ये मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट का प्रोफार्मा है, इसको भी आपको बनवा के ले जाना है। वैसे तो डीवी में अगर नहीं मांगा गया था, इसीलिए यहाँ पे ज्वाइनिंग में मांगा जा रहा है। यहाँ पे आप DV schedule of act apprentice 2000, actual में डीवी शेड्यूल ना होकर ज्वाइनिंग शेड्यूल होना चाहिए था ये, ठीक है। तो डेट ऑफ यहाँ डीवी लिखा हुआ है, डेट ऑफ आई होप यहाँ ज्वाइनिंग होना चाहिए, 6 मई दिखा रहा है, ठीक है, जिसमें आप देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन नंबर है, नाम, पापा का नाम एंड डेट ऑफ बर्थ आपका यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। 6 मई से स्टार्ट है यहाँ पे एंड आप देखें आगे फिर 7 मई है, दूसरा दिन 7 मई का है, उसमें सीरियल नंबर आपको दिख जाएगा कि 41 नंबर से लेके यहाँ पे टोटल 80 नंबर तक के कैंडिडेट 7 मई को, फिर इसके बाद 8 मई है, इस, इसी तरह से आप नीचे आएंगे पूरा, तो टोटल अगर आप देखें तो यहाँ अप्रॉक्स 3 जून तक का ये शेड्यूल यहाँ पे जारी हुआ है छः सौ चौवन कैंडिडेट्स में, ठीक है। 3 जून तक यहाँ पे ज्वाइनिंग के लिए ट्रेड वाइज अलग अलग बुलाया गया। आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि आपका यहाँ पे कौन सा सीरियल नंबर है, किस डेट पे आपका ज्वाइनिंग है, ट्रेड आपका कौन सा है, आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं। यहाँ से अप्रेंटिसशिप करने के बाद अप्रेंटिस एज एक साल का एक्सपीरियंस काउंट होगा, प्लस वो तीनों बेनिफिट जो रेलवे में मिलते हैं सीसीएस को, वो आपको मिलेंगे। इस तरह का कॉल लेटर जो है आप लोगों का यहाँ पे जारी हुआ है, ठीक है। इसमें आप देख सकते हैं नाम आपका दिख जाएगा, ठीक है, पिन कोड, मेल आईडी, ये सारी चीज़ें आपकी दिख जाएंगी। साथ में यहाँ पे 10 बजे आपको 6 मई को रिपोर्ट करना है। कहाँ पे? Divisional auditorium behind DRM office Prayagraj, वहाँ आपको ज्वाइनिंग फॉर्मेलिटीज़ के लिए जो है जाके रिपोर्ट करना है। तो आप लोग इस तरह से अपना चेक कर लीजिएगा। एंड इसके अलावा ये ट्रैवलिंग पास भी है, जो S C S T candidates हैं वो यहाँ पे 4 मई से लेके 8 मई के बीच में जो ट्रैवल करेंगे नियरेस्ट अपने रेलवे स्टेशन से जो आपने फॉर्म में भरा है, तो सेकंड क्लास में आप यहाँ पे ट्रैवल कर सकते हैं। इसके बेसिस पे आपको टिकट लेने की ज़रूरत नहीं होगी। तो क्या भरा था आपने यहाँ पे? प्रयागराज से जलगांव, जलगांव से प्रयागराज, ये दो चीज़ में अगर आप ट्रैवल कर रहे होंगे तो यहाँ पे ट्रैवलिंग पास है, इस पर आपका डेट डाल देगा टीटी या जो भी आएगा, एंड आपका यही पास काम कर जाएगा, कोई आपको टिकट लेने की ज़रूरत नहीं होगी, ठीक है। तो जिनके पास इस तरह से प्रिंटेड है, जो S C S T category में है, वही यहाँ पे इस चीज़ को अवेल कर सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। बाकी और भी कोई डाउट हो आपका तो आप लोग एक बार कमेंट करके बताइएगा, हम बिल्कुल उसे भी क्लियर करने की कोशिश करेंगे। एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आपको सभी तरह की इन्फॉर्मेशन और अपडेट यहाँ पे मिलती रहती है। करंट में अगर आप देखें तो नवल डॉकयार्ड मुंबई की अप्रेंटिसशिप आई है, उसके फॉर्म भरे जा रहे हैं। दोनों वीडियो आपके लिए अवेलेबल है, फॉर्म भरने का भी चेकआउट करके जरूर भर दीजिएगा। आरपीएफ कांस्टेबल के फॉर्म भरे जा रहे हैं, बेहतरीन नौकरी है, ग्रुप डी से अच्छी नौकरी है। आप लोग अगर फिट हैं उसमें तो उसके लिए तैयारी कीजिएगा, उसका भी देख लीजिएगा। मेडिकल का भी वीडियो हमने आप सबके लिए बना दिया था, जिससे कि आपको कोई डाउट यहाँ पे ना रहे किसी चीज़ को लेके। थैंक यू, ख्याल रखिएगा अपना। मिलते हैं अगले अपडेट के साथ अगले वीडियो में।